बारा सुटेंशिप मिलने के बाद पहली बार मद्दान कर रहा है इसे बहुत अच्छा लग रहा है बहुत बहुत बढ़िया लग रहा है बस मैं यही कहना चाहूंगा मैं मेरा बहरत वुक्षित रहे वो मजबूत रहे और बस उसी को दिमाग में रखते हुए मैंने वोट किया और उसी हसाब से पुरा भारत वोट करे जो उनके दिमाग में स्थाही लगे मुंबई में कम लोग मद्दान करने के लिए निकलते हैं उनके लिए क्या संदेश के लिए अभी तो चालू हुआ है तुन्हें पहले ही बोल दिया मुझे लगठा है इस वक्त बहुत ज़्यादा निकलेंगे आज सुबह देखिए सुबह के साथ बज़े मैं यहां पहुंच गया था सुबह साथ बुजे पोलिंग बूट कोल गया था करीबन ना करीबन पांसो छे सो लोग अंदर मैंने खुद देखे हैं तो अच्छा ही लाइन तोड के निकल जाओ आगे सब्सक्राइब मिलने के बाद पहली बार मतान कर रहा है हाँ जी बहुत अच्छा लग रहा है बहुत बहुत बढ़िया लग रहा है मैंने अभी बहुत सारे लोगों के फोटोग्राफ देखे अक्षे का देखा जो अलड़ी आ चुके हैं और भी बहुत सारे लोग आते हैं किसी को सेगरिगेट करना उनको डिफेंसिव करना ठीक नहीं है आज हम सब को ये जो पर्व हम मनाते हैं डिमॉक्रिसी का उसको मनाने का मौका मिला है जहां हमारे अधिकार भी हैं वहां हमारे करतवे भी हैं मगर आज का जो यह तिलक है वो इस तिलक से बड़ा होता है क्योंकि आज दिमोक्रेसी आज प्रजात अंत्र का मौतसव है और आज हमें बाहर आकर अपने घरों से निकल कर वोट करना चाहिए ताकि आगे पांच साल तक हमें किस तरह की सरकार चाहिए किस तरह की विवस्ता च चाहिए वो पॉलिटीशन से हो, क्योंकि आपने अपना अधिकार खोया है अगर आपने वोट नहीं किया है. सराजी कैसे चरण का मतदान है, जहां आप वोट कर रहे हैं, उस जगा ऐसा है कि आज फाइनल एक मोड है, जहां से टन ले लेगा सरकार की तरफ, लोग ये मान रहे हैं, क्या कहेंगे पॉलिटीशन से होट नहीं करता हूँ कि क्या टन हो रहा है, मुझे लगता है कि मैं इस श मभावना है, मैं वो सोच कर वोट करता हूँ, इंडिविजुल, बिक्वाजे मेरा इंडिविजुल अधिकार है.